जै मसी की दोस्तों, मेरा नाम पास्टर अनल कोचर है और मैं बाम में में रहकर परमेश्वर की सेवा करता हूँ धन्यवाद देता हूँ परमेश्वर से कि मैं परमेश्वर के वश्णों को आपके साथ रोज बाढ़ता हूँ तो दोस्तों आज के सुर्गे मनना का भाग हमने लिया है यशा है कि पुस्तक उसका 26 अध्याए और उसका 21 वचन वचन कहता है क्योंकि देखो यहवा अपने इस्थान से पृत्वी के निवासियों को उनके अधर्म का दंड देने के लिए चला आ रहा है तब पृत्वी अपने उपर बाहे गए लहू को प्रकट करेगी और घात किये हुऊं को छिपाना रखेगी धन्यवाद पिता परमेश्वर तिरहर वचन में शिख्षा है और सत्यता है ग्यान है दोस्तों ये वचन हमें क्या बता रहा है ये वचन हमें अंतिम समय के बारे में बता रहा है अंतिम समय को हम कैसे जाने हैं दोस्तों अंतिम समय को जानने के लिए हमें बाइबल को जानना बहुत सरूरी है दोस्तों परमेश्वर ने इस पूरी पृत्वी को स्रिश्री को साथ दिन में बनाया यानि कि छे दिन में उसने पृत्वी की रशना की और साथ दिन उसने विश्राम किया यानि कि हर समय सुनिश्चित है हर समय जो भी बनाया गया है वो सुनिश्चित है और हर समय परमेश्वर की ओड़ से प्रकाठे हालिलू Argent बैबल कहती है कि परत्वी का 1000 वर्ष स्वरका एक दिन होता है इसका मतलब परमेश्वर ने जो सिष्ठी बनाई है वो छे दिन में बनाई है साथवे दिन में विश्राम किया है इसके लिए इसका मतलब पृत्वी को परमेशों ने साथ हजार वर्ष दिये हैं देखें दोस्तों परमेशों का हर काम पूर्ण निश्चय और सिद्धता के साथ होता है परमेशों ने सिष्टी समय पर बनाई उसको देखा उसे अच्छा लगा इश्चय का आना निश्चय था इश्चय का जाना निश्चय था और इश्चय का दोबारा आना भी निश्चय थे इस तरह से अगर हम देखेंगे तो आदम से इबराहिम तक दो हजार साल हुए है अब्राहेम से एशो बसी तक 2000 साल हुई है और एशो बसी से अब तक 2000 17 साल हुई है इसका मतलब अब तक जब से पर्त्री बनी है 6000 17 साल हो चुके है फालेलोया इसलिए दोस्तों नयाय का दिन बहुत निकट है इस समय ये वक्त जो चल रहा है ये अनुख्रे का वक्त है ये पर्मीशर की kripा का वक्त है उसके सबर का वक्त है क्योंकि वह सबर किये हुए सवर्ग में बेठा हुआ इंतजार कर रहा है कि मेरे बच्चे जिनको मैंने चुना है वो अभी भी जाने वो अभी भी पश्टा टाप करे और परमेश्र के सामने आएं परमेश्र के करीम आएं परमेश्र के सामने नतमस्तक हो और उसको अपने आप को देदे खालिल भी या यह वक्त है यह वक्त है जब गुपत आगमन कभी भी हो सकता है यानि कि रैप्चर कभी भी हो सकता है उस रैप्चर के लिए हम तयार रहें बाइबल कहती है परमेशर के शिक्षा कहती है इशू का आगमन कहता है इशू मसी का त्याग कहता है इशू मसी का बलिदान कहता है इशू मसी का मरना और इशू मसी का जीना उटना ये कहता है कि परमेशर इशू कभी भी आ सकता है और जब वो आएगा तो न्याधिश के रू आए होगा हाले लिया दोस्तों मैं जब बाइबल को पढ़ता हूँ और इस अंतिम स्वाइब के बारे में सोचता हूँ तो मुझे बहुत ही बहुत ही वैकुलत होती है क्योंकि जब इशू अब जो इशू आएगा तो न्यायधीश बन कर आएगा हमारे सामने अब तक इशू करूब क्या है एक न्याय के बारे में वो अभी भी परमेश्र के पास बैटा हुआ परमेश्र के दाइनी और बैटा हुआ मद्यस्ती कर रहा है हमारे लिए हमारे लिए प्रात्रा कर रहा है कि हमारे बच्चों को परमेश्र बचाए हमारे लिए प्रात्रा कर रहा है कि हम कि खोलेगा तो प्रित्वी का नियाए होगा मैं पढ़ रहा था प्रकाशिवदाते प्रकाशिद्वाग के छे का उसका तीसरा वचन कि जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे प्राणी को ये कहते सुना आ तब लाल रंग का एक और घोड़ा निकला उसके सवार को ये अधिकार दिया गया कि वो प्रित्वी पड़ से मेल मिलाब उठा ले कि लोग एक दूसरे को घात करें और उसे एक बड़ी तलवार दे गई प्रेसलोट ये कौन कर रहा है ये इशुमसी कर रहा है इशुमसी पहरा इशुमसी ने दूसरी महर खोली और आग क्याती इशुमसी ने उस समय जब गुपताब आगमन के बाद जब उन महा काल महा संकट का समय प्रित्वी पर आएगा तो इशुमसी धर्टी से मेल मिलाब उठा लेगा कौन उठा लेगा मेल मिलाब जिस मेल मिलाब को करने के लिए इशो मसी ने अपना बलिदान दिया था जिस मेल मिलाब को करने के लिए इशो मसी ने त्याग दिया था इशो मसी उस मेल मिलाब को धर्दी से उठा लेगा क्यों? क्योंकि न्याए का वक्त आएगा क्योंकि न्याए होगा नियाए होगा और Bible कहती है कि जो लोग आपको जानते हैं जो लोग आपके परोसी है जो आपके भाई हैं बहन है एक दूसरे को घात करेंगे क्यों? क्योंकि मेल मिलाब उठा लिया गया है आज क्या है दर्दी पर? मेल मिलाब दोस्तों अगर आज आज आपका परोसी आता है आज आपकी बहन आती है आज आपकोई रहागीर आपकोई अजनवी आपकी सेवा करता है आपकी साहता करता है तो ये समझ लिजे ये जान लिजे कि वो इशू मसी है उसके अंदर वो इशू मसी है जो आपकी सेवा कर रहा है वो इशू मसी है जो उसके दोरा आपके संग मेल मेलाब कर रहा है क्योंकि इशू मसी ने हमें मेल मेलाब की सेविकाई दी है क्योंकि परमेश्वर ने इशू मसी के दोरा हमें मेल मेलाब की सेविकाई दी है इसलिए हमें उस मेल मिलाब के अनुसार चलना है लेकिन हमें उस मेल मिलाब के साथ चलते हुए परमेश्वर की आग्याओं को नहीं बूलना है परमेश्वर के प्यार को नहीं बूलना है परमेश्वर की कृपा को नहीं बूलना है इसलिए रैप्चर का समय गुप्त आगमन का समय बहुत ही निकट है और उस समय के लिए हमें अपने आपको तयार करना है कि हम इस गुप्त आगमन में जाएं नहीं तो नहीं तो न्याय के दिन संकट के समय, महा संकट के समय सर्वनाश होगा लोग रह नहीं पाएंगे आपके अपने आपको खाएंगे आपके अपने आपको घात करेंगे दिया करेंगे पर्मिश्र की दिया जो इस समय हमारे साथ है हम उसको बना कर रखें तो दोस्तों इस अंतिम समय में हम याद करें कि पर्मिश्र की उपसिती पर्मिश्र का आगबन परमेशर की जो आग्या है परमेशर की जो कृपा है परमेशर का जो अनुगरा है हम उस की कीमत को समझे और उस अनुगरे को जाने ना दे और अपने आपको परमेशर के योग के बना के रखे आई हम सब प्रात्रा करते हैं पिता परमेशर धन्यवाद देते हैं तेरे पवित समर्ति नाम के लिए तुम महान परमेशर हम इस अंतिम समय में तेरी कोई भी आग्याओं से टले नहीं हम तेरी कोई भी आग्याओं को हम तेरी हर आग्या को माने परमेशर चाहे हमारा कोई रिष्टा रहे या ना रहे लेक मस्या के पगद समर्ति नाम से हर सुनने वाले भाई भेन के लिए आशीर सुक और चंगाई मांगता हूँ धन्यवाद देता हूँ प्राथना आपने सुनी और कबूल की अमेन